सालों से भारत का दोस्त रहा ईरान क्या अब चीन के नजदीक जा रहा है? भारत और ईरान के संबंध बीते सालों में कैसे रहे और चीन के बीच में आ जाने से भारत को क्या नुकसान होगा? इन्हीं सब बातों की पड़ताल करेंगे आज कवर स्टोरी में। ईरान और चीन के बीच हुआ है एक समझौता जिसे भारत के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है। ऐसा इसलिए क्योंकि जिस समय अरबों डॉलर के समझौते की खबर आई, उस समय ईरान ने चाबहार रेल प्रोजेक्ट को अकेले पूरा करने की बात कही है। भारत ने चार साल पहले इस रेल प्रोजेक्ट के लिए ईरान और अफगानिस्तान के साथ समझौता किया था। भारत के लिए क्यों अहम है ये रेल प्रोजेक्ट और चीन के साथ ईरान की डील है क्या? आइए सबसे पहले यही समझते हैं।
चीन और ईरान के बीच हुए एक बड़े और दीर्घकालिक समझौते ने पूरी दुनिया का ध्यान अपनी ओर खींच लिया है। अमरीकी अखबार द न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक ये कारोबारी और रणनीतिक समझौता 400 अरब डॉलर का है और अगले 25 साल तक बना रहेगा। इसके तहत ईरान चीन को सस्ते में कच्चा तेल देगा और बदले में चीन बड़े पैमाने पर ईरान में निवेश करेगा। इस समझौते को अभी ईरानी संसद की मंजूरी नहीं मिली है और न ही इसे सार्वजनिक किया गया है। मगर न्यूयॉर्क टाइम्स ने इस समझौते के 18 पन्ने अपने पास होने का दावा किया है, जिनमें जून 2020 की तारीख दर्ज है। इन दस्तावेजों के मुताबिक ईरान के तेल और गैस उद्योग में चीन 280 अरब डॉलर का निवेश करेगा। ईरान में उत्पादन और परिवहन के विकास के लिए चीन 120 अरब डॉलर का निवेश करेगा। चीन 5G के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर विकसित करने में ईरान की मदद करेगा। बैंकिंग, टेलीकॉम, बंदरगाह, रेलवे और अन्य ईरानी परियोजनाओं में चीन की भागीदारी बढ़ेगी। ईरान अगले 25 वर्षों तक चीन को नियमित रूप से सस्ता कच्चा तेल और गैस देगा और दोनों देश साझा सैन्य अभ्यास करेंगे, हथियार बनाएंगे और खुफिया जानकारियां साझा करेंगे। लेकिन भारत के लिए चिंता की बात है मंगलवार को ईरान की ओर से की गई एक घोषणा। ईरान ने चाबहार रेल प्रोजेक्ट को खुद ही शुरू कर दिया है, जबकि मई 2016 को हुए समझौते के तहत इसे भारतीय कंपनी इरकॉन के सहयोग से बनाया जाना था। मई 2016 में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब ईरान गए थे तो उन्होंने ईरान के राष्ट्रपति हसन रूहानी और अफगान राष्ट्रपति अशरफ गनी के साथ चाबहार समझौते पर दस्तखत किए थे।
Chahbahar Port को विकसित करने में आपने जो नेतृत्व प्रदान किया है, उसके लिए मैं आपको बहुत बहुत बधाई देता हूं।
इसके तहत भारत, ईरान और अफगानिस्तान के बीच मध्य एशिया के लिए वैकल्पिक ट्रेड रूट बनाने पर सहमति बनी थी।
ईरानियन रेलवे और Indian railways construction limited Iran के चाबहार से अफगान सीमा पर जाहेदान तक रेल नेटवर्क बनाने वाली थी। इस प्रोजेक्ट की अनुमानित लागत एक अरब साठ करोड़ डॉलर थी। ईरान का कहना है कि भारत की ओर से फंड मिलने में देरी की वजह से वो खुद इस नेटवर्क को बनाएगा। दरअसल भारतीय कंपनी के इंजीनियर सर्वे कर चुके थे, मगर ईरान पर लगे अमरीकी प्रतिबंधों के कारण काम शुरू नहीं हो पाया। इस मामले पर भारत की प्रतिक्रिया अभी सार्वजनिक नहीं हुई है।
लेकिन हालात ऐसे क्यों बन गए कि इस प्रोजेक्ट को ईरान ने भारत के बगैर ही शुरू करने का फैसला कर लिया? क्या भारत के हाथ से उसका एक पुराना दोस्त फिसल रहा है? बीबीसी संवाददाता वंदना ने इन्हीं मुद्दों पर बात की ईरान में भारत के राजदूत रह चुके केसी सिंह से।
ये पहली बार नहीं है। 2006 से जब यूएन सैंक्शंस आई तो हिंदुस्तान का रवैया ये होता था कि हम यूएन सैंक्शंस मानेंगे, लेकिन अमेरिका की जो सैंक्शंस हैं हम उनको नहीं लागू करेंगे। लेकिन मोदी सरकार ने तब्दीली क्या लगाई कि जबकि ट्रंप साहब आए हैं, राष्ट्रपति ट्रंप, तो उन्होंने इतनी गर्मी से कहा कि नहीं, आपको हमें मैक्सिमम प्रेशर डालना है ईरान के ऊपर। आस्ता आस्ता हमने तेल लेना बंद कर लिया, यूरिया लेना बंद कर लिया, उनके साथ बैंकिंग ट्रांजैक्शंस बंद कर ली। तो उसका प्रेशर ईरान पे इतना आया कि अब उनके पास इलाज क्या बचा था। और चीन को भी इस टाइम अपना इन्फ्लुएंस बढ़ा रहे हैं, उधर चाइना, साउथ चाइना सी में, इधर हमारे साथ पंगा लिया हुआ है लद्दाख में। और सबसे जो खतरनाक बात है, एक नई पोर्ट बना रहे हैं।
और इसको इस नजरिए से भी देखा जा रहा था कि जो ग्वादर का पोर्ट है तो उसके मुकाबले India के पास भी एक अपनी जगह रहेगी, तो वो जगह भी अब भारत से छिन जाएगी।
देखिए, वो ओवर प्ले किया गया। चाबहार ना ही ईरान आपको पूरा देने वाला था, ना ही किसी एक देश को देने वाला था। वो उनकी बातें थी, उस टाइम उनको इन्वेस्टमेंट चाहिए थी। हिंदुस्तान में भी हमने बढ़ा चढ़ा कर बोल दिया कि पता नहीं क्या इसका क्या रिजल्ट नतीजा होगा, लेकिन उन्होंने दो बर्थ हमें दिए हैं, लेकिन कंट्रोल उनका है।
बाकी दुनिया के वर्ल्ड ऑर्डर पे इसका कुछ असर पड़ेगा?
देखो, वो पड़ रहा है। अब हम दूसरे जो पावर्स हैं, ऑस्ट्रेलिया, जापान, अमेरिका, उनके कोने में चले गए हैं। ये हिंदुस्तान में नहीं था। नॉन अलाइनमेंट का मतलब ये था कि हम स्ट्रेटेजिकली इंडिपेंडेंट रहें, लेकिन अगर एक ही साइड में आप रह जाएंगे तो आप देखिए जो अब लद्दाख में हो रहा है, फिर अब चीन के साथ आपको निपटना पड़ेगा। और कैसे निपटेंगे, कोई और दूसरा देश तो आने वाला नहीं है, खुद ही निपटना पड़ेगा। तो ये एक संतुलन जो था वो पिछले एक साल में हमने थोड़ा उसको बिगाड़ा है।
भारत और ईरान कई मुद्दों को लेकर एक राय नहीं रखते, मगर लंबे समय से दोनों के रिश्ते दोस्ताना रहे हैं। दोनों में वक्त के साथ आपसी सहयोग बढ़ा तो सही, मगर 2018 में अमेरिका की ओर से ईरान पर लगाए गए प्रतिबंधों ने इस दोस्ती को संकट में ला खड़ा किया। कैसे, आइए जानते हैं।
कई पेचीदगियों के बावजूद भारत और ईरान के बीच गहरे रिश्ते रहे हैं। भारत और शिया बहुल ईरान की दोस्ती के दो मुख्य आधार बताए जाते हैं। पहला, तेल का कारोबार और दूसरा, ईरान के बाद सबसे ज्यादा शिया मुसलमानों का भारत में होना। आज़ादी मिलने के बाद भारत ने ईरान के साथ मार्च 1950 में राजनयिक रिश्ते कायम किए। तभी से दोनों देशों के प्रमुखों का एक दूसरे के यहाँ आना जाना लगा रहा और कारोबारी रिश्ते मजबूत होते गए। भारत और ईरान के बीच तेल का कारोबार लगातार बढ़ता जा रहा था, मगर अमरीकी प्रतिबंधों के कारण पहले इसमें कमी आई और अब भारत ने ईरान से तेल लेना लगभग बंद कर दिया है। भारत ने वित्त वर्ष 2018-2019 में 23.9 मिलियन टन तेल आयात किया था, मगर 2019-2020 में ये घटकर 1.7 मिलियन रह गया। तेल के अलावा भी दोनों देशों के बीच कई चीजों का कारोबार होता है, मगर उसमें भी कमी आई है। भारत ईरान को चावल, चाय, लोहा, इस्पात जैसी कई चीजें निर्यात करता रहा है, जबकि भारत ईरान से पेट्रोलियम और उसके उत्पाद, रसायन, खाद, प्लास्टिक और कीमती पत्थर का आयात करता है। लेकिन अमरीकी प्रतिबंधों के वजह से भारत और ईरान के कारोबारी रिश्ते नाजुक दौर से गुजर रहे हैं। जानकारों के मुताबिक ईरान की चिंता यह है कि भारत आने वाले समय में अमेरिका के और करीब गया तो वो ईरान के हितों की अनदेखी करता रहेगा। ऐसे में वो चीन के रूप में अपना ऐसा दोस्त देख रहा है जो लंबे समय तक उसका साथ देता रहे। ऐसे में संभव है कि 2016 में हुए चाबहार रेल प्रोजेक्ट समझौते पर इन बातों का भी असर पड़ा हो।